नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका India Public Khabar में और मैं हूं अजय सिन्हा। क्या congress और समाजवादी पार्टी का गठबंधन टूटने वाला है? क्या समाजवादी पार्टी वही uttar pradesh में congress के साथ करने वाली है जो अन्य राज्यों में congress समाजवादी पार्टी के साथ कर रही है? और क्या uttar pradesh की राजनीति में आने वाले समय में एक नया गठबंधन यानी समाजवादी पार्टी के साथ एक नया गठबंधन देखने को मिल सकता है? तमाम तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं और इन सवालों के क्या जवाब हैं वो भी सामने आते जा रहे हैं। दरअसल आपको पता है कि पिछले बीते हुए लोकसभा चुनाव में यानी जो हालिया लोकसभा चुनाव हुए हैं उसमें समाजवादी पार्टी और congress ने मिलकर चुनाव लड़ा था। जहां congress ने छह सीटों पर जीत दर्ज की थी तो समाजवादी पार्टी ने ऐतिहासिक जीत दर्ज करते हुए सैंतीस सीटों पर कब्जा जमा लिया था। माना जा रहा था कि ये congress और समाजवादी पार्टी का गठबंधन आगे भी इसी तरह अनवरत जारी रहेगा, लेकिन हुआ क्या? दरअसल हरियाणा और जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव हैं, नब्बे नब्बे सीटें हैं वहां पर, यानी जम्मू कश्मीर में भी नब्बे विधानसभा सीटें हैं और हरियाणा में भी नब्बे विधानसभा सीटें हैं। अब समाजवादी पार्टी का अगला लक्ष्य है अपने राजनीतिक दल को, यानी akhilesh yadav का अगला, अगला लक्ष्य है अपनी समाजवादी पार्टी को राष्ट्रीय स्तर का दर्जा दिलाना। उसके लिए उन्हें अन्य राज्यों में भी चुनाव लड़ना होगा। लेकिन हरियाणा में जहां समाजवादी पार्टी, जहां akhilesh yadav इस आस में बैठे थे कि congress हमें कुछ सीटें देगी तो हम वहां पर चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि हरियाणा में भी यादव वोट बैंक है और समाजवादी पार्टी इस इंतजार में थी। लेकिन congress ने वहां पर क्या किया? congress ने समाजवादी पार्टी को सीट नहीं दी। फाइनली हुआ यह कि समाजवादी पार्टी हरियाणा में चुनाव नहीं लड़ रही है। जम्मू कश्मीर की बात कर लें तो जम्मू कश्मीर में भी समाजवादी पार्टी को congress ने अपने साथ नहीं लिया। congress ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन किया और समाजवादी पार्टी को मजबूरन, यानी यूं कहें हरियाणा में कथित तौर पर गच्चा खाने के बाद akhilesh yadav ने बीस सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारने का ऐलान कर दिया, यानी समाजवादी पार्टी के जो प्रत्याशी हैं वो जम्मू कश्मीर में चुनाव लड़ेंगे। ऐसा क्यों हुआ? देखिए, हरियाणा में इंतजार करते रहे अखिलेश। अखिलेश ने बड़ा दिल दिखाते हुए एक बयान भी जारी किया, वो मैं अभी आपको बताता हूं। लेकिन हरियाणा में जिस तरह से समाजवादी पार्टी को दरकिनार किया गया, समाजवादी पार्टी और akhilesh yadav ये बात समझ गए कि अब ज्यादा चुप नहीं बैठा जा सकता है, यानी उन्होंने सीधे तौर पर कह दिया, स्टार प्रचारकों की लिस्ट जम्मू कश्मीर के लिए जारी कर दी कि जम्मू कश्मीर में हम चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि तीन सौ सत्तर हटने के बाद अच्छा मौका है चुनाव लड़ने का और मेरा लक्ष्य जो है वो समाजवादी पार्टी को राष्ट्रीय स्तर का दर्जा दिलाना है। और उन्होंने चुनावी ताल जम्मू कश्मीर में ठोक दी।
अब सबसे बड़ी बात क्या है कि जब हरियाणा में गठबंधन को लेकर congress और सपा में बात चल रही थी, congress की तरफ से बयानबाजी हुई, ये कहा गया कि समाजवादी पार्टी का कोई जनाधार नहीं है, उसके बाद भी akhilesh yadav चुप रहे। akhilesh yadav के बारे में एक चर्चा राजनीति में रहती है कि akhilesh yadav गठबंधन धर्म निभाते हैं, यानी जहां पर उनको लगता है एक दो सीटों की बात है तो वो पीछे हट जाते हैं, एक दो सीटों पर कोई भी ऐसा विवाद सामने नहीं आता है समाजवादी पार्टी की तरफ से। बहरहाल akhilesh yadav ने ट्वीट कर लिखा था, जब हरियाणा चुनाव में उनको आ, मौका नहीं मिला congress की तरफ से, तो उन्होंने लिखा था कि हरियाणा चुनाव में india alliance की एकजुटता नया इतिहास लिखने में सक्षम है। हमने कई बार कहा है, एक बार फिर दोहरा रहे हैं, वह आगे भी दोहराएंगे, बात सीट की नहीं जीत की है। हरियाणा के विकास व सौहार्द की विरोधी भाजपा की नकारात्मक सांप्रदायिक विभाजनकारी राजनीति को हराने में india alliance की जो भी पार्टी सक्षम होगी, हम उसके साथ अपने संगठन और समर्थकों की शक्ति को जोड़ देंगे। बात दो चार सीटों पर प्रत्याशी उतारने की नहीं है, बात तो जनता के दुख दर्द को समझते हुए उनको भाजपा की जोड़-तोड़ की भ्रष्टाचारी सियासत से मुक्ति दिलाने की है। साथ ही हरियाणा के सच्चे विकास और जनता के कल्याण की है। पिछले दस सालों में भाजपा ने हरियाणा के विकास को बीसों साल पीछे ढकेल दिया है। आगे उन्होंने लिखा कि हम मानते हैं कि हमारे या india alliance के किसी भी दल के लिए समय अपनी राजनीतिक संभावना तलाशने का नहीं बल्कि त्याग और बलिदान का है। बड़ी बात कही akhilesh yadav ने कि यह समय त्याग और बलिदान का है विपक्ष के लिए, तो akhilesh yadav ने त्याग और बलिदान दिया हरियाणा में, लेकिन क्या जम्मू कश्मीर में भी congress आ, समाजवादी पार्टी का त्याग और बलिदान लेना चाहती है, या अन्य राज्यों में जहां महाराष्ट्र है और भी दिल्ली है, जहां अन्य राज्यों में चुनाव होने, वहां भी क्या congress समाजवादी पार्टी से akhilesh yadav से त्याग और बलिदान चाहती है? जाहिर सी बात है, कोई भी राजनीतिक दल एक हद तक त्याग और बलिदान अपने राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं का देगा, उसके आगे नहीं। और यही चीज समाजवादी पार्टी की तरफ से हरियाणा के बाद जम्मू कश्मीर में देखने को मिली। हरियाणा में त्याग और बलिदान अखिलेश ने दिया, जम्मू कश्मीर में उन्होंने बीस प्रत्याशी उतार दिए। सबसे बड़ी बात यह है कि जहां पर हरियाणा और जम्मू कश्मीर में यह स्थिति सामने आई, तो अब बात जो सामने आ रही है वो आ रही है uttar pradesh की, क्योंकि uttar pradesh बेहद महत्वपूर्ण राज्य है। राजनीतिक रूप से देखें तो uttar pradesh देश में सबसे महत्वपूर्ण राज्य है, क्योंकि सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें, अस्सी लोकसभा सीटें uttar pradesh से हैं। और uttar pradesh कई प्रधानमंत्री दे चुका है, यहां से बड़े बड़े दिग्गज नेता निकलते हैं। और uttar pradesh की राजनीति में बात करें तो सपा बहुत बड़ा राजनीतिक दल है, बहुत संभावनाएं हैं सपा के लिए। अब सबसे बड़ी बात यह है कि उपचुनाव होने हैं। मैं बार बार क्यों कह रहा हूं कि सपा और congress के गठबंधन पे काले बादल मंडरा रहे हैं, क्यों?
उपचुनाव होने 10 विधानसभा सीटों में, विधानसभा सीटों पर uttar pradesh में। अब एक खबर जी न्यूज की मैं दिखाता हूं जिसमें लिखा है अखिलेश को झटका देने की तैयारी, यूपी की सभी 10 सीटों पर विधानसभा उपचुनाव लड़ने की तैयारी में congress. अंदर लिखा है यूपी में 10 विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव में समाजवादी पार्टी से गठबंधन होने के दावे के बाद भी congress चुनाव की समानांतर तैयारी कर रही, सभी सीटों पर दावेदारों की खोज चल रही है। दरअसल बात यह है कि 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है। congress चाहती है कि 5 सीटें जो सपा के पहले ही खाते में थी उन 5 सीटों पर समाजवादी पार्टी चुनाव लड़े, 5 सीटों पर हम चुनाव लड़े। लेकिन अगर राजनीतिक स्थिति की बात करें, अगर राजनीतिक कद की बात करें, अगर राजनीतिक जमीन की बात करें तो congress का उतना ना राजनीतिक कद है uttar pradesh में, ना राजनीतिक जमीन है। लोकसभा चुनाव में सपा से गठबंधन करके congress ने भले ही जीत दर्ज की, लेकिन आज भी congress से बड़े-बड़े दल यानी बीजेपी, सपा, बसपा अभी uttar pradesh में पूरी तरह से मौजूद हैं। इसलिए समाजवादी पार्टी या akhilesh yadav क्यों चाहेंगे कि 50-50 का फॉर्मूला जो है congress के साथ अपनाया जाए, जबकि वो एक दो सीटें congress को दे सकते हैं। लेकिन और सबसे बड़ी बात यह कि हरियाणा और जम्मू कश्मीर में जो समाजवादी पार्टी को congress का रवैया देखने को मिला, तो जाहिर सी बात है कि uttar pradesh जहां पे समाजवादी पार्टी पूरी तरह से मजबूत है, बड़ी दावेदार है सत्ता की, वो बिल्कुल नहीं चाहेगी कि congress उसके बराबरी कहीं से करे या congress को बराबर की सीटें दी जाए। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि uttar pradesh में समाजवादी पार्टी congress को अपनी ताकत दिखाएगी जरूर। सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने जब कहा कि एक नया गठबंधन भी हो सकता है uttar pradesh के अंदर, यानी समाजवादी पार्टी एक नए गठबंधन को भी कर सकती है बीजेपी को हराने के लिए। तो उससे पहले एक और खबर बता दें, ये आज के दैनिक जागरण में छपी है। मैंने 2-3 दिन पहले वीडियो बनाया था, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी मैं डालूंगा, जब मैंने लिखा था कि सपा और congress के गठबंधन में टूट जो है हो सकती है। सेम वही खबर जो मैंने बताई थी, लगभग वैसी ही खबर निकली है और इसमें लिखा हुआ है कि सपा और congress ने वर्ष 2017 का uttar pradesh विधानसभा और 2024 का लोकसभा चुनाव भले ही गठबंधन करके लड़ा हो, अन्य राज्यों में उन्हें एक दूसरे का साथ पसंद नहीं आ रहा है। एक खबर है दैनिक जागरण की। आगे लिखा है, पहले मध्य प्रदेश और हरियाणा में congress ने सपा को एक भी सीट नहीं देकर यह संदेश दे दिया है कि गठबंधन केवल uttar pradesh तक ही सीमित रहेगा। दूसरे प्रदेशों में सपा का प्रभाव न होने के कारण congress उसे गठबंधन से दूर रख रही है। अब महाराष्ट्र में होने वाले विधानसभा चुनाव में सपा का congress से गठबंधन हो सकेगा, इसे लेकर भी संशय है। uttar pradesh विधानसभा की 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव में सपा इसका जवाब congress को दे सकती है। uttar pradesh में सपा की स्थिति congress से कहीं अधिक मजबूत है। यही चीज मैंने पहले कही थी, जो आज के दैनिक जागरण अखबार में निकली हुई। आगे लिखा है कि लोकसभा चुनाव में uttar pradesh में 37 सीटें जीतने वाली सपा दूसरे राज्यों की विधानसभाओं में खाता खोलकर राष्ट्रीय दर्जा प्राप्त करना चाहती है। दूसरे राज्यों में सपा का संगठन उतना प्रभावी नहीं है जितना uttar pradesh में है।
जाहिर सी बात है, देखिए मध्य प्रदेश में जब विधानसभा चुनाव हुए थे, आप लोगों को याद होगा किस तरह से वहां पर congress के नेताओं ने akhilesh yadav पर टीका टिप्पणी की थी, कहा था कौन अखिलेश वखिलेश। और इसी तरह हरियाणा में भी कहा गया कि समाजवादी पार्टी का जनाधार हरियाणा में नहीं है। सवाल यह खड़ा होता है कि क्या जनाधार देख के, क्या जो है राजनीतिक का देख के गठबंधन, इंडिया गठबंधन हुआ था और वो गठबंधन आगे जो है कद देख के जारी रहने वाला था। अगर यहां ऐसी बात थी तो क्या समाजवादी पार्टी हरियाणा में एक दो तीन सीटों की भी दावेदार नहीं थी? बहरहाल जम्मू कश्मीर में akhilesh yadav ने यानी समाजवादी पार्टी ने अपने दावेदारों को, अपने प्रत्याशियों को उतार दिया है। अब uttar pradesh में नया जो गठबंधन आ, सामने आ, आ सकता है, यानी एक तस्वीर उभर कर सामने आ सकती है, उस पर चर्चा करते हैं। दरअसल आपको याद होगा कि akhilesh yadav पीडीए का नारा देके आगे बढ़ रहे हैं, यानी पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक। अब जाहिर सी बात है, अगर हम बीएसपी की बात करें, यानी बीएसपी सुप्रीमो mayawati की बात करें, तो उनके बगैर ये पीडीए का नारा पूरा होता ही नहीं है, क्योंकि अभी भी अगर बात करें दलित बहुजन वोट की तो बड़ा वोट बैंक बीएसपी के साथ है, भले ही उनकी सीट ना आए, लेकिन अभी भी बड़ा वोट प्रतिशत उनके साथ बना हुआ है दलितों का। तो सीधी सी चीज है कि जो अखिलेश का पीडीए वाला नारा है वो बगैर बीएसपी सुप्रीमो के पूरा होता हुआ नहीं दिखाई देता है। सबसे बड़ी बात क्या है कि पिछले दिनों एक निजी न्यूज चैनल की डिबेट के दौरान बीजेपी के विधायक राजेश चौधरी ने बीएसपी सुप्रीमो mayawati पर टिप्पणी की थी, जो टिप्पणी शायद बीएसपी समर्थकों समेत अन्य विपक्षी दलों को भी पसंद नहीं आई। राजेश चौधरी ने कहा था कि पहली बार बीएसपी सुप्रीमो mayawati बीजेपी के समर्थन से ही मुख्यमंत्री बनी थी और उनसे बड़ा uttar pradesh में भ्रष्ट मुख्यमंत्री कोई नहीं है। इसके बाद राजनीतिक तलवारें खिंच गई थी। बीएसपी के साथ समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने भी इस बयान की कड़े तौर पर आलोचना की थी और साफ तौर पर बीजेपी विधायक और पूरी बीजेपी पर निशाना साधा था। उन्होंने क्या लिखा था वो भी मैं आपको बताता हूं। akhilesh yadav ने लिखा था कि uttar pradesh के एक भाजपा विधायक द्वारा uttar pradesh की एक भूतपूर्व महिला मुख्यमंत्री जी के प्रति कहे गए अभद्र शब्द दर्शाते हैं कि भाजपाइयों के मन में महिलाओं और खास तौर से वंचित शोषित समाज में से आने वाले आने वालों के प्रति कितनी कटुता भरी है। राजनीतिक मतभेद अपनी जगह होते हैं, लेकिन एक महिला के रूप में उनका मान सम्मान खंडित करने का किसी को अधिकार नहीं है। उन्होंने आगे लिखा था, चूंकि बड़े-बड़े ट्वीट दोनों तरफ से हुए थे, सपा और बसपा दोनों तरफ से हुए थे, एक दूसरे को धन्यवाद आभार देते हुए। फिर आगे अखिलेश ने लिखा था कि भाजपा ऐसे विधायकों को प्रश्रय देकर महिलाओं के मान सम्मान को गहरी ठेस पहुंचा रही है। अगर ऐसे लोगों के खिलाफ भाजपा तुरंत अनुशासनात्मक कार्रवाई नहीं करती तो मान लेना चाहिए किसी विधायक के व्यक्तिगत विचार नहीं बल्कि पूरी भाजपा के हैं। अब यहां पर सपा सुप्रीमो के ट्वीट पर बीएसपी सुप्रीमो ने भी धड़ाधड़ ट्वीट किए और लिखा, सपा मुखिया ने मथुरा जिले के एक भाजपा विधायक को उनके गलत आरोपों का जवाब देकर बीएसपी प्रमुख के ईमानदार होने के बारे में सच्चाई को माना है, उसके लिए पार्टी आभारी है। यानी आभार प्रकट किया था बीएसपी सुप्रीमो mayawati ने akhilesh yadav का। वहीं उन्होंने आगे लिखा था कि पार्टी को भाजपा के इस विधायक के बारे में ऐसा लगता है उसकी अब भाजपा में कोई पूछ नहीं रही, इसलिए वो बसपा के प्रमुख के बारे में अनाप शनाप बयानबाजी करके सुर्खियों में आना चाहता है, जो अति दुर्भाग्यपूर्ण है। और फिर आगे जो है विधायक के खिलाफ, बीजेपी विधायक के खिलाफ मांग की गई थी कि बीजेपी में उनके खिलाफ कार्रवाई हो। अब यहां आभार प्रकट किया तो फिर akhilesh yadav ने एक ट्वीट किया और लिखा कि आभार के लिए धन्यवाद। सच तो यह है कि यह आभार उन लोगों का है जो पिछले दो दशकों से अपने मान सम्मान की रक्षा के लिए सड़कों पर उतरकर अपना सक्रिय विरोध दर्शा रहे हैं। इस विरोध का मूल कारण है भाजपा के एक विधायक द्वारा शोषित वंचित समाज की एक सम्मानित भूतपूर्व महिला मुख्यमंत्री जी का सरेआम किया गया अपमान। वहीं उन्होंने आगे लिखा था, यह शुभ संकेत है कि पीडीए समाज अब प्रभुत्ववादी सत्ताधीशों के विभाजनकारी खेल को समझ चुका है। वहीं उन्होंने और आगे लिखा था, सदियों से शोषित वंचित समाज के निन्यानवे प्रतिशत लोग अब पीडीए में ही अपना सुनहरा भविष्य देख रहे हैं। फिर लिखा, नब्बे से निन्यानवे फीसदी जागरण आ गया है, पीडीए समाज में आया ये जागरण राजनीतिक दलों की सीमाएं तोड़कर मान सम्मान की लड़ाई लड़ रहे पीडीए से जुड़ गया है। जो जुड़ने शेष हैं वो भी आने वाले समय में शेष नहीं रहेंगे। समाज की नब्बे प्रतिशत जनसंख्या अर्थात पीडीए का आपस में सौ प्रतिशत जुड़ जाना ही सामाजिक न्याय की क्रांति होगा। ये एकता हम ख्याली व इत्तेहाद ही सैकड़ों सालों से चली आ रही नाइंसाफी को खत्म करेगा। पीडीए ही शोषित वंचित का भविष्य है, हम एक हैं एक रहेंगे। यानी एक बड़ा संदेश दोनों तरफ से दिया गया। बीएसपी सुप्रीमो mayawati पर जो टिप्पणी की बीजेपी विधायक ने, उसके खिलाफ akhilesh yadav तुरंत सामने आ गए। फिर बीएसपी सुप्रीमो mayawati ने आभार जताया अखिलेश का, फिर अखिलेश ने धन्यवाद जताया उस आभार का। सीधे तौर पर uttar pradesh में एक बड़ी राजनीतिक तस्वीर खिंचती हुई नजर आ रही है, एक बड़ी तस्वीर बनती हुई नजर आ रही है। वहीं हरियाणा और जम्मू कश्मीर के अगर चुनावों की बात करें तो सीधे तौर पर एक गठबंधन टूटने की भी तस्वीर सामने निकल कर आ रही है। यानी uttar pradesh के बाहर एक गठबंधन टूटने की तस्वीर नजर आ रही है, तो uttar pradesh के अंदर राजनीति में एक गठबंधन जो है वो जुड़ने की, एक गठबंधन बनने, बनने की तस्वीर बनती हुई नजर आ रही है। आने वाले समय में यह देखना होगा कि क्या कुछ राजनीति में होता है, क्योंकि राजनीति संभावनाओं का खेल है, बहुत सारी संभावनाएं हैं। कल को कुछ भी राजनीति में हो सकता है, कोई किसी के साथ भी जा सकता है, कोई किसी से दूर जा सकता है। इसलिए अभी हाल फिलहाल जो पूरा सिनेरियो, पूरी तस्वीर बन रही है वो यही है, सपा और congress के गठबंधन में सब कुछ ठीक चलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। खबरों में भी ये बात सामने आ रही है और जो प्रत्यक्ष रूप से सामने आ रहा है दिखता हुआ जम्मू कश्मीर और हरियाणा के चुनावों को देखते हुए, उससे साफ पता चल रहा है आने वाले समय में जो उपचुनाव uttar pradesh में होने हैं उससे भी बहुत सी तस्वीर क्लियर हो जाएगी और ये चीजें क्लियर हो जाएंगी कि किस तरह सपा और congress आपसी जो दूरियां हैं आपसी, जो सीटों को लेकर टकराव है उसे भी दूर कर पाती हैं कि नहीं। वहीं आने वाले समय में uttar pradesh में सपा और बसपा के गठबंधन की अगर बात हम करें तो देखिए राजनीति में कुछ भी संभव है अगर ऐसा होता है, क्योंकि अखिलेश पीडीए का नारा देते हैं, वहीं बीएसपी सुप्रीमो mayawati भी बहुजनों की राजनीति करती हैं, तो सीधे तौर पर अगर सपा और congress दूर जाती है या सपा एक नया गठबंधन बीएसपी के साथ बनाती है तो बड़ी देखने वाली बात होगी, क्योंकि uttar pradesh की राजनीति पूरे देश में सबसे ज्यादा दिलचस्प मानी जाती है और आने वाले जो उपचुनाव हैं और 2027 के विधानसभा चुनाव हैं उससे पहले जो है बहुत कुछ uttar pradesh की राजनीति में बदलाव देखने को मिल सकता है। यानी गठबंधन टूटने से लेकर गठबंधन बनने तक कई तस्वीरें सामने आ सकती हैं। बाकी भविष्य के गर्भ में है, क्या सामने आता है क्या नहीं वो तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन हाल फिलहाल जो तस्वीर सामने आ रही हैं, जो तस्वीरें बनती हुई दिखाई दे रही हैं, वो बेहद दिलचस्प हैं और राजनीति से जुड़े लोगों के लिए और दिलचस्पी पैदा कर रही हैं। बाकी दोस्तों इस पूरे मामले पर आपका क्या मानना है, क्या सोचना है, कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। धन्यवाद।